शाजी निगार इसरो के सौर मिशन आदित्य एल की सफल लॉन्चिंग के बाद उनका नाम देश विदेश में सुर्खियां बटोर रहा है। शाजी निगार सौर मिशन की प्रोजेक्ट डायरेक्टर हैं और यह गर्व की बात है कि उन्होंने बीआईटी रांची से इलेक्ट्रॉनिक्स में पीजी डिग्री हासिल की है। इसरो में बीते 35 वर्षों से सेवाएं दे रही शाजी ने भारतीय रिमोट सेंसिंग, संचार और उपग्रह कार्यक्रम में विभिन्न जिम्मेदारियों का निर्वहन किया है। शाजी उन्नीस सौ सतासी में इसरो के उपग्रह केंद्र से जुड़ी। वह रिसोसेट टू ए की एसोसिएट प्रोजेक्ट डायरेक्टर भी थी, जो राष्ट्रीय संसाधन निगरानी और प्रबंधन के लिए भारतीय रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट है। शाजी मूल रूप से तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई से 55 किलोमीटर दूर स्थित तेनकाशी की रहने वाली हैं। उन्होंने प्रारंभिक शिक्षा सरकारी स्कूल में पूरी की। उन्होंने मदुरई स्थित कामराज विश्वविद्यालय से इलेक्ट्रॉनिक्स तथा संचार में बीई बैचलर इन इंजीनियरिंग की डिग्री हासिल की। इसके बाद बीआईटी रांची से इलेक्ट्रॉनिक्स में पीजी डिग्री ली। वो बेंगलुरु में इसरो के सैटेलाइट टेलीमेट्री सेंटर की प्रमुख भी रह चुकी हैं। आदित्य एल वन के सफल प्रक्षेपण के बाद शाजी ने मिशन नियंत्रण कक्ष के मंच पर खड़े होकर कहा कि यह उनके लिए एक सपने के सच होने जैसा है। इस मिशन में उन्होंने यू आर राव के योगदान को याद करते हुए कहा कि वे इसरो के पूर्व अध्यक्ष थे जिन्होंने अंतरिक्ष यान पर कई पेलोड लगवाए, जबकि प्रारंभिक योजना सिर्फ एक को ले जाने की थी। Nigar Shaji मूल रूप से तमिलनाडु की रहने वाली हैं। चेन्नई से 55 किलोमीटर दूर तेनकाशी में उनका घर है। शाजी तमिलनाडु के उन वैज्ञानिकों की कतार में शामिल है जिन्होंने चंद्रयान के तीन मिशन में अहम योगदान दिया है। इस लिस्ट में Nigar Shaji, मय्यलसामी अन्नादुराई, पी वीरुमुथुवेल और एम वनीता का नाम शामिल है। आदित्य एल वन सूर्य की स्टडी करेगा। आदित्य के लॉन्च होते ही भारत उन देशों की लिस्ट में शामिल हो गया है जिन्होंने सूर्य के अध्ययन के लिए सैटेलाइट लॉन्च किया है।
IDTV Indradhanush.